The headline read a million voted today. Actually ninety thousand eighteen people voted each hour for twelve hours. Did the newspaper give a sensible account of the number of votes cast in the election? तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि एक न्यूज़पेपर है जिसकी हेडलाइन है ए मिलियन वोटेड टुडे। तो यहाँ पे एक घंटे में नाइन्टी थाउजेंड एटीन पीपल से जो वोट कर रहे हैं और ये वोटिंग बारह आवर्स तक चलती है, ठीक है ना। ये वोटिंग कितने घंटे तक चलती है? बारह घंटे तक चलती है। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि क्या न्यूज़पेपर ने एक ठीक हिसाब दिया है वहाँ पे कि इलेक्शन में इतनी वोट डाली गई हैं, कितनी डाली गई हैं, जितना इसने अपनी हेडलाइन में बोला है, ठीक है। तो देख लेते हैं इसको। यहाँ पे न्यूज़पेपर की हेडलाइन क्या है, a million voted today. Means यहाँ पे वन मिलियन और वन मिलियन होता है हमारा कितना, टेन लाख। तो number of votes cast in one hour, ठीक है ना। तो वन आवर में कितनी वोट डाली गई है, ये डाली गई है नाइन्टी थाउजेंड एटीन, ठीक है। और जो वोटिंग है वो कितने घंटे तक चलती है, वो चलती है बारह घंटे तक। तो number of votes cast in twelve hours, ठीक है। तो बारह घंटे में कितनी वोट डाली गई हैं, तो इसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देते हैं, नाइन्टी थाउजेंड एटीन को मल्टीप्लाई कर देते हैं ट्वेल्व से, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और नाइन कितना हो गया, ये हो गया ट्वेंटी वन, ठीक है। तो यहाँ पे twelve zero zero twelve nine जा वन हंड्रेड एट, ठीक है। तो ये आ गया ten lakh eighty thousand two hundred sixteen. Estimate कर देते हैं, इसने बोला था एस्टिमेट करके निकालना है, ठीक है। तो एस्टिमेट क्या हो जाएगा इसका, इसका वन है, ठीक है। तो वन के राइट में क्या है, लेस देन फाइव है, तो ये वन का वन रहेगा और बाकी सारे जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पे one two three four five six, six zero, one two three four five and six, ठीक है, टेन लाख। तो yes, the newspaper give a sensible account of the number of votes cast in the election, last में हम ये राइट कर देंगे, ठीक है। उसने बोला था टेन लाख, तो इसकी ये नियर बाई वैल्यू है ten lakh eighty thousand two hundred sixteen, ठीक है।